हलो दोस्तो वेलकम टू स्टड़ी यूनिवर्स मद्धिप्रेस डेली क्रेंट फिर में आपका सौगत है आज है साथ मार्च 2019 और यह हमारी बानवेवी क्लास है 12 इंपोटेंट क्वेशन आपके लेकर आए हैं जो आपके एक्जाम और आपके नौज़ की दिरस्टी से बहुत इंपोटेंट हैं इन क्वेशन को आप नौट कर लें क्यूंकि यह आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं साथी क्वेशन से रिलेटेड इंपोटेंट एक्टिवी हम आपको बताते हैं तो वो भी आपको याद रखनी है Q1. हाली में किसने स्रम योगी मांधन योजना लॉंच की है इस योजना का उद्राटन एहमला वास्य किया गया है आपको बता दें इस योजना के अंतरगट जो असंगटे छेत रहें उसमें 10 करोड स्रमकों को 300 रुपए माशिक बेतन की रूप में दिये जाएंगे यानि मन्तली पेंसन के रूप में 300 रुपए दिये जाएंगे तो यह योजना हाली में प्रधान मंती मोधी जी ने आहमदा वास्ते शुरू की है Q2. IQ Air Visual की रिपोर्ट अनुसार बिस्व का सबसे प्रदूशिक शहर कौन सा है जिसका सही ओफ्रन है गुड़गाओ या गुरूगाओ गुरूगाओ बिस्व का सबसे प्रदूशिक शहर है एंसी रिपोर्ट IQ Air Visual द्वारा आई है आपको बता दे गुरूगाओं का प्रदूशिक का स्थर 135.8 यानी 135.8 माइक्रोग्राम क्योविक मीटर है तो इतना आपको गुरूगाओं के बारे में याद रखना है कि यह बिस्व का सबसे प्रदूशिक शहर है Q3, RBI की रिपोर्ट अनुसार सबसे कम बिरूशगारी किस राज्ज में है जिसका सही ओफ्षन है गुजराद गुजराद सबसे कम बिरूशगारी वारा राज है ऐसी रिपोर्ट RBI की द्वारा आई है गुजराद में ग्रामिल एरिया के 1060 वे गुजराद में की मुज़ाद में गुजराद में और इसके अलावा जो शही क्षेत्रों में हैं वह सिर्फ 26 विरुजगार हैं तो ये बहुत important question बन जाता है RBI की रिपोर्ट अनुसार सबसे कम विरुजगारी राज्य है वह है गुजरात और दूसरे नंबर पर है अपना मज़िप देश अब बात आईए गुजरात की तो मैप में आपको गुजरात के बारी में बता दें ये जगह है गुजरात को दर्शाती है गुजरात की स्थापना एक मई années 1960 में की गई थी गुजरात के गवर्णर है ओम प्रिकास कोहिली गुजरात के मुख्यमंद्री है विजय रूपाणी और गुजरात की राजधानी है गानी नगर तो इतना आपको गुजरात के बारे में याद रखना है गुजरात के बारे में किसे नालसा का अंत्रिम चियर्मेन बनाया गया है तो इसका स्योप्षा ने जिस्टिस S.A. बोड़े को हाली में नालसा का चियर्मेन बनाया गया है अब ये नालसा क्या है आपको नालसा का फुल फॉम बता दें भारतीय रास्टीय कानुनी सेवा प्राधिकरण ये नालसा का फुल फॉम है एक बासर भारतीय रास्टीय कानुनी सेवा प्राधिकरण नालसा का फुल फॉम है और हाली में जस्टिस स.A. गोबरे को नालसा का अ जेस्टिस S.A. बोबडे को बनाया है Q7 हाली में एहमदाबाद मेट्रेल प्रोजेक्ट के किस चरण की आधार सिला रखी गई है जिसका सई उक्षन है दूसरे चरण की आधार सिला हाली में प्रधान मंतरी मोडी जी ने एहमदाबाद में रखी है आपको बता दें एहमदाबाद में प्रधान मंतरी मोडी जी ने मेट्रेल प्रोजेक्ट के अलावा बहुत से प्रोजेक्ट की विकासकारियों की उद्धाटन किया और उन बहुत से विकासकारियों की नेगदी रखी है जिसमें यह है मेट्रेल प्रोजेक्ट का गोल्ड मेडल जीता है जिसका सही उफ्षान है बजरंग पुनिया हाली में बजरंग पुनिया ने बुलगारिया में 65 क्लोग्राम यानि 65 केजी फ्री स्टाइल में गोल्ड मेडल जीता है इन्होंने बुलगारिया के डैन कोलेव निकोल पैत्रोब टूनामेंट में गोल्ड म फ्री स्टाइल में स्वर्ण पदक जीता है पजरंग पुनियां हरयां आकि जज़ज लेके रहने वाले हैं Q7. हाली में रास्टिय वर्ल्ड जीव दिवश कब मनाया गया है तो इसके से यॉप्शन है 3 मार्च फाली में 3 मार्च को रास्टिय वर्ल्ड जीव दिवश मनाया गया है आपको उता दें इस दिवश का मुख्य उद्देश जो बनस्पती और एनिमल्स हैं उन पर फोकस करना है और उन्हें संवर्शन प्रदान करना है आपको बता दें 2013 में संवर्शन रास्ट द्वारा इस दिवश की शुरुवात की गई थी और 2019 में रास्टिय वर्ण जीव दिवश की जो थीम है वह है जल के नीचे जीवन लोग वा ग्रह के लिए एक बस फिर आपको बता दें रास्टिय वर्ण जीव दिवश 2019 की थीम है जल के नीचे जीवन लोगों वा ग्रह के लिए तो इतना आपको रास्टिय वर्ण जीव अभ्यारन दिवश की बारे में याद रखना है और इसे नैशनल वाइल लाइफ डेवी कहा जाता है छिसका सई उप्षन है उत्तरपदेश के अमेर्थी में हाली में एक एसे वर्ण राइफल निरमाड की इकाई की आधार शिला रखी गई है यह एकाई रूस की मदस्ते संचालित होगी परदान मंतरी मोदी जी ने इसकी आधार शिला रखी गई अब बात आईए उत्तर प्रदेश की तो आपको मैं उत्तर प्रदेश की बारे में बता दें यह जगा है उत्तर प्रदेश को दरसाती है उत्तर प्रदेश की इस्थापना 24 जन्वरी 1950 में की गई थी उत्तर प्रदेश की गवर्णर है राम नईक उत्तरप्देश के मुख्यमंद्री हैं, योगी आदितिनात और उत्तरप्देश की राजथानी हैं लखनव तो इतना आपको उत्तरप्देश के बारे में याद रखना है Q9, हाली में पेंट माई सिटी योजना किस शहर में लॉंच की गई है इसका स्यफ्य ने प्रियागराज, हाली में प्रियागराज में पेंट माई सिटी योजना लॉंच की गई है आपको बता दें, इस योजना के तहट हजारों लोगों ने प्रियागराज में सारवजनिक इस्थलों पर पेंट गया था और इसे यह एक रिकॉर्ड बना जिससे गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में डच दिया गया प्रियागराज में हाली में बहुत से वर्ल्ड रिकॉर्ड बने हैं जिन में से एक और है बस परेड का रिकॉर्ड प्रियाग राज में 503 बसों ने तीन दिसम्लव दो किलो मीटर की परेड़ बनाई थी जो जिसे गिनीज बुक ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्च किया गया आपको प्रियाग राज का पिछला नाम पता है प्रियाग राज का पिछला नाम था इलाहवाद तो इतना आपको प्रियाग राज की बारे में याद रखना है Q10 हाली में किस ने विवा वेग्जाने कारिकरम लांच किया है जिसका सई उप्षन है इस रो हाली में इस रो ने विवा वेग्जाने कारिकरम लांच किया है इस कारिकरम के तहट देश में युवाओं को अंतरिक्ष के टेकनोलोजी अंतरिक्ष के बारे में जानकारी अंतरिक्ष विग्यान आधी के उप्योग के बारे में अवेरनेस फैलाई जाएगी और उन्हें अवेर किया जाएगा अब बात आईए इसरो की तो आपको इसरो की बारे में बता लें इसरो की इस्थापना 15 अगस्त 1979 में की गई थी यानि 15 अगस्त 1969 में इसरो की इस्थापना की गई थी इसरो का हेट्वाटर बेंगलोर में है और एड्मिनिस्ट्रेटर है के सिवान तो इतना आपको इसरो की ब इस्टेशनों की इस्थापना की गोशना की है जिसका सईवक्षन है बाइस इस्टेशनों हाली में भारतिय भूप इगयनेक सरविक्षन ने बाइस इस्टेशन जीपियस इस्टेशनों की इस्थापना की गोशना की है इन इस्टेशनों के द्वारा भूप कम की द्रफ्टी स खतानाक शेत्रों की पहचान की जाएगी इसमें मद्य प्रदेश का जो इस्टेशन बसाई जा रही है उसमें मद्य प्रदेश का भूपाल भी शामिल है एक इस्टेशन बाइस इस्टेशनों में से एक इस्टेशन भूपाल में भी बसाई जाएगी आपको बता दें भारतिय भुवेग्यान की स्थापना 1859 में की गई थी आपको ये याद रखना है भारतिय भुवेग्यान सरविक्षणक की स्थापना 1959 में की गई थी क्वेशन मेर ट्वैल हाली में बिंग कमांडर अविननन को किस पुरुषकार से शम्मानित किया गया है जिसका सही उप्षन है महावीर अहिंसा पुरुषकार हाली में विंग कमांडर अविनंदन को महावीर अहिंसा पुरुषकार से सम्मानित किया जाएगा आपको बता दें यह पुरुषकार अखिल भालती दिगंबर जन समीती द्वारा दिया जाता है और यह पुरुषकार हमारे विंग कमांडर अभिनन्दन को दिया जाएगा। अब आपको अभिनन्दन के बारे में पता ही है। पाकिस्तान के लड़ाकु गुवान को मारती समय अभिनन्दन का मिक-21 बिमार हाथ्चे में हाथ्चा गरस्थ हो गया था। जिसके करण उन्हें पाकिस्तानी सेना ने गरफ्टार कर लिया था। लेकिन बाद में पाकिस्तानी सेना को बिंग कमांडर अभिननन को छोड़ना पड़ा। दोस्तो ये था हमारा आज का डेली करंट अफियर आख मारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कल हम आपके साथ फिर मजद प्रदेश और वर्ल्ड के इंट्रेस्टिंग प्रेक्ट को लेकर आजरूँगे